नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हितेश और स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस की सीडीपी और psychology के जो रहने वाले हैं, जो आपके प्रत्येक टीचिंग एग्जाम, चाहे वो रीट हो, केवीएस का हो, सीटेट का हो या फिर दिल्ली गवर्नमेंट का हो या फिर कोई भी जो स्टेट टेट है जिसमें pedagogy, child development और psychology से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो सभी प्रकार के एग्जाम में ये आपके लिए लाभदायक रहने वाले हैं। तो बिना वीडियो को स्किप किए वीडियो पूरा देखें, अपनी जो तैयारी है उसका आंकलन करें कि आपने कितना सीखा है, आपको कितने क्वेश्चंस पहले से आते हैं और आपने कितने नए सीखे, ये कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। दोस्तों अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो के अंत में लाइक डिसलाइक करके ज़रूर जाइएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्वेश्चंस कैसे लगे, अच्छे हैं, काम के हैं, जो भी आपका सुझाव हो ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
कोई भी बालक सीखना शुरू करता है, ऑप्शन है हमारे पास, जब उसे विद्यालय में प्रवेश दिलाया जाता है, या फिर जब वह बोलना शुरू करता है, या फिर जब वह घर से बाहर निकलता है, या फिर अपने जन्म से ही। तो दोस्तों कोई भी बालक सीखना जन्म से ही शुरू कर देता है, क्योंकि आपको पता है विकास जन्म से मृत्यु तक होता रहता है, इसलिए बालक सीखना जन्म से शुरू कर देता है। तो option number four correct answer होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मनोविज्ञान ने शिक्षा को बना दिया। ऑप्शन है पाठ्यचर्या केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, या बाल केंद्रित, या फिर विषय केंद्रित। दोस्तों जो psychology है उसने शिक्षा को बाल केंद्रित बना दिया है। अब जो हमारी शिक्षा है वो जो बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनके ऊपर केंद्रित होती है। उनकी समस्याएं, उनके पढ़ने का तरीका, सारी जो चीज़ें हैं वो बाल केंद्रित हो गई हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य है। ऑप्शन है बालक के व्यवहार में होने वाला परिवर्तन, या फिर शिक्षक की शिक्षण विधियों में परिवर्तन, या फिर पाठ्य वस्तु का परिमार्जन, या इनमें से कोई भी नहीं। तो अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य होता है दोस्तों, बालक के व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उससे हम अधिगम को नापते हैं। अधिगम हुआ है, इसका तात्पर्य है बालक के व्यवहार में कुछ न कुछ परिवर्तन जरूर होगा। तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर होगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक को किसमें मदद करता है? ऑप्शन है बाल विकास का ज्ञान प्राप्त करने में, बाल स्वभाव तथा व्यवहार जानने में, या फिर बच्चों के चरित्र निर्माण में, या फिर उपयुक्त सभी में के लिए। तो दोस्तों जो शिक्षा मनोविज्ञान है वो एक शिक्षक को बच्चे के बारे में सब कुछ जानने में मदद करता है, चाहे वो बच्चे का विकास हो, बच्चे का स्वभाव हो, या फिर बच्चे का चरित्र का निर्माण भी इसी में शामिल हो जाता है। तो इसका option number four correct answer होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, संवेद जो सामान्यतः सुख देता है, इनमें से ऐसा कौन सा संवेग है जो सामान्यतः सुख का अनुभव कराता है, यानी पॉजिटिव है? जैसे करुणा, एकाकीपन, भूख तथा आत्माभिमान, जो आत्म अभिमान होता है वो। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, आत्म अभिमान। जो ये है ये पॉजिटिव टैग है। सामान्यतः इसको जब आत्म अभिमान होता है तो सुखद परिणाम निकलते हैं, और जो भूख, एकांकीपन, अकेलापन या फिर करुणा के जो भाव हैं ये सामान्यतः सुख के संकेत नहीं देते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अमूर्त स्थायी भाव है? ऑप्शन है आदर, निवास स्थान, पशु और क्रोध। तो दोस्तों इसका ऑप्शन होगा आदर, ऑप्शन नंबर वन। इनमें से स्थायी भाव है आदर, क्रोध भी स्थायी नहीं होता। ऐसे इसमें पूछा गया है अमूर्त और स्थायी भाव, तो आदर इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति के विकास के संबंध में क्या सही नहीं है? ध्यान रखिए इसमें पूछा है क्या सही नहीं है। तो ऑप्शन है यह जन्म से मृत्यु तक जारी रहता है, वृद्धि विकास का एक हिस्सा है, परिवर्तनों को देखा और मापा जा सकता है, या फिर उपयुक्त सभी। तो दोस्तों देखना इसमें यह है कि विकास के संबंध में क्या सही नहीं है। तो हम देखते हैं कि जो पहली बात है जन्म से मृत्यु तक जारी रहता है, ये भी सही है। वृद्धि विकास का ही एक पार्ट है, ये भी सही बात है। जो तीसरा पॉइंट है दोस्तों, परिवर्तनों को देखा और मापा जा सकता है, तो दोस्तों विकास के संबंध में ये जो तीसरा पॉइंट है ये सही नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी किशोर अवस्था की विशेषता नहीं है। इस क्वेश्चन में भी दोस्तों नहीं पूछा गया है। तो ऑप्शन हमारे पास शारीरिक विकास, मानसिक विकास, समूह का महत्व, तीव्र समायोजन। दोस्तों हम सब जानते हैं कि किशोर अवस्था में बच्चों को समायोजन करने में परेशानी होती है, तो ये एक किशोर अवस्था की विशेषता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसने कहा था? ये जो बात है सीखना विकास की ही एक प्रक्रिया है, किसने कहा था? ऑप्शन है वुडवर्थ, थॉर्नडाइक, मॉर्गन या क्रोनबैक ने। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों, ये जो बात है ये कही थी वुडवर्थ ने, सीखना विकास की ही प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन और आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी अधिगम का अवरोधक नहीं है? इसमें भी ध्यान दीजिएगा, नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन है प्रेरणा का अभाव, जीवन से न जोड़ना, अधिगम परिस्थिति या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों एक बार प्रश्न को फिर से रिपीट कर देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी अधिगम का अवरोधक नहीं है? जो अवरोधक नहीं है मतलब पॉजिटिव बात पूछी गई है, प्रभावी अधिगम के लिए पॉजिटिव क्या है? तो जो अधिगम की परिस्थितियां हैं वो इसमें पॉजिटिव है। बाकी जीवन से न जोड़ना, प्रेरणा का अभाव, ये प्रभावी अधिगम में सक्षम नहीं होती हैं, उसके साथ नहीं होती हैं। तो जो अवरोधक नहीं है वो है अधिगम की परिस्थिति। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट आंसर है। प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह कथन किसका है? अधिगम की जो ये डेफिनेशन दी है ये किसके द्वारा दी गई है? ऑप्शन है गेट्स, कोलवेन, सी ई स्किनर या फिर प्रेसी। तो जो ये परिभाषा दी गई है अधिगम की दोस्तों, ये दी गई है गेट्स के द्वारा। ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर वन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, क्षमता के विकास का दूसरा नाम है। ऑप्शन है अनुभव, परिपक्वता, शारीरिक विकास या फिर कौशल विकास। तो क्षमता के विकास का दूसरा नाम कहा जाता है कौशल विकास को। ऑप्शन नंबर फोर है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रायबर्न के अनुसार शिक्षा के तीन संबंधों में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन है बच्चे और शिक्षक में संबंध, बच्चे और समाज में संबंध, शिक्षक और विषय में संबंध, विषय और बच्चे में संबंध। तो रायबर्न के अनुसार बच्चे और शिक्षक में भी संबंध बताया गया है, बच्चे और समाज में भी संबंध बताया गया है और विषय और बच्चे में भी संबंध बताया गया है। तो इसका जो नहीं पूछा गया है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, शिक्षक और विषय में संबंध नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है? नहीं पूछा गया है। ऑप्शन है प्रयोगात्मक विधि, उपचारात्मक विधि, आत्मनिरीक्षण विधि या फिर निरीक्षण विधि। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, आत्मनिरीक्षण विधि। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी दुखी व्यक्ति को सहानुभूति के दो शब्द कहना जिसका उदाहरण है वह है सक्रिय सहानुभूति, निष्क्रिय सहानुभूति, व्यक्तिगत सहानुभूति या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो किसी को सहानुभूति के दो शब्द कहना जो होता है वो एक फॉर्मेलिटी होता है, उसको अपन कहते हैं निष्क्रिय सहानुभूति। ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, थकावट और बीमारी जैसी कार्य को मुख्य रूप से प्रभावित करते हैं। ये कारक है दोस्तों, ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, इसको सही कर लेते हैं। ये है कारक, कारक मतलब फैक्टर्स जो होते हैं। थकावट और बीमारी जैसे कारक मुख्य रूप से प्रभावित करते हैं बच्चे के संवेगात्मक विकास को, बच्चे की शारीरिक विकास को, बच्चे की संकल्प शक्ति को या फिर बच्चे के आत्मविश्वास को। तो थकावट और बीमारी जैसे जो कारक होते हैं ये बच्चे की हेल्थ खराब कर देते हैं, तो ये बच्चे की शारीरिक विकास को प्रभावित करते हैं मुख्यतः। तो option number two correct answer होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का एक मुख्य थॉर्नडाइक नियम है? ऑप्शन है उपयोग का नियम, अभ्यास का नियम, आत्मीकरण का नियम या फिर मनोवर्ती का नियम। तो थॉर्नडाइक के अनुसार अधिगम अभ्यास से आता है ज़्यादा, तो अभ्यास का नियम थॉर्नडाइक के अनुसार मुख्य नियम अधिगम के लिए है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है?
प्रयोगात्मक विधि, उपचारात्मक विधि, आत्मनिरीक्षण विधि या फिर निरीक्षण विधि। ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है दोस्तों, गलती से हो गया, आप अभी थोड़ी देर पहले आया था ये क्वेश्चन, बताइए क्या आंसर हो सकता है। अभी बताया था मैंने, आत्मनिरीक्षण जो विधि है ये इसके लिए वस्तुनिष्ठ विधि नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अनुदेशन का प्रणाली उपागम है। ऑप्शन है शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित, कक्षा कक्ष केंद्रित या फिर समस्या केंद्रित। तो जो अनुदेशन प्रणाली का उपागम है उसमें समस्या को मुख्यतः ध्यान में रखा जाता है, इसलिए इसको समस्या केंद्रित कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है ये, समूह विधियों द्वारा सीखने का उदाहरण है। ऑप्शन है वाद विवाद विधि, कार्यशाला विधि, विचार गोष्ठी विधि या फिर ये सभी। तो दोस्तों ये जो सभी एक्टिविटीज़ हैं ये समूह में होती हैं और जब बच्चे इनको समूह में करते हैं तो कुछ न कुछ सीखते हैं। तो समूह विधियों द्वारा सीखने के ये सभी उदाहरण हैं जिसमें वाद विवाद भी है, कार्यशाला, विचार गोष्ठी। तो इसका option number four correct answer होगा। किसी कार्य को करने की विशिष्ट क्षमता को कहते हैं। ऑप्शन है अभिरुचि, प्रत्यक्षीकरण, अभियोग्यता या फिर अभिवर्ती। तो किसी भी कार्य में अगर आपकी स्पेसिफिक एबिलिटी है तो उसको कहते हैं अभियोग्यता। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे होगा करेक्ट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर थ्री अभियोग्यता। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत दिया था। बुद्धि का दो जो टू फैक्टर सिद्धांत है वो किसने दिया था? टर्मन ने, स्पीयरमैन ने, गिलफोर्ड ने या फिर बिने ने? तो इसका सीधा सा आंसर होगा दोस्तों स्पीयरमैन ने टू फैक्टर सिद्धांत दिया था। अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। संप्रेषण का कार्य है। ऑप्शन है सूचना का आदान प्रदान करना, शिक्षा एवं प्रशिक्षण, अभिप्रेरणा या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका ऑप्शन होगा दोस्तों उपयुक्त सभी। जो कम्युनिकेशन होता है, संप्रेषण होता है, उससे हम सूचनाएं भी आदान प्रदान कर सकते हैं, शिक्षा भी ले सकते हैं, सब कार्य कर सकते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन होगा उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कक्षा कक्ष शिक्षण होना चाहिए। ऑप्शन है तीव्र होना चाहिए, संवादमूलक होना चाहिए, सरल होना चाहिए या फिर वन साइडेड एक तरफा होना चाहिए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा कक्षा का शिक्षण संवादमूलक होना चाहिए, ऑप्शन नंबर टू। तीव्र भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा सरल भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा एक तरफा भी नहीं होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किशोर किशोरियों के संदर्भ में सर्वोत्तम समूह चयनित कीजिए। ऑप्शन है तार्किकता, अमूर्त चिंतन, निर्णय शक्ति, दूसरा है आदर्शवादी, श्रेष्ठ समायोजन, स्वसम्मान, तीसरा है निरीक्षण, विद्रोह की भावना, दोहराने की प्रवृत्ति, चौथा है दर्शन, सुसमायोजन या फिर समाज की सेवा। तो इसमें किशोर किशोरियों के संदर्भ में सर्वोत्तम समूह चयन करना है। ऐसी क्वालिटीज देखनी है जो किशोर किशोरियों में जो अडल्ट होते हैं उनमें पाई जाती है। तो इसमें देखते हैं दोस्तों, पहले नीचे से देखते हैं। सुसमायोजन ये इसमें नहीं होता तो ये भी नहीं होता है। तीसरे ऑप्शन में विद्रोह की भावना, दोहराने की, निरीक्षण ये नहीं होता, ये भी नहीं, स्वसम्मान। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है दोस्तों, तार्किकता, अमूर्त चिंतन, निर्णय शक्ति, इस ये जो क्वालिटीज होती हैं वो किशोर अवस्था में पाई जाती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर वन को टिक करते हैं हम, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। छात्र की विद्यालय उपलब्धि निर्भर करती है। ऑप्शन है स्वप्रत्यय, बुद्धि, रुचि, अभिप्रेरणा, या फिर रुचि, बुद्धि, अभिप्रेरणा, लिंग, या फिर अभियोग्यता, बुद्धि, अभिप्रेरणा, जाति, या फिर रुचि, बुद्धि, शारीरिक बनावट, शारीरिक बनावट या फिर और अभिप्रेरणा। तो दोस्तों इसमें बुद्धि विद्यालय उपलब्धि पूछा गया है, जो स्कूल अचीवमेंट है वो किसके ऊपर निर्भर करती है। तो देखते हैं इनमें जो है, इनमें इसमें शारीरिक बनावट है, इसमें जाति है, इसमें लिंग है, इनके ऊपर निर्भर नहीं करती है। तो इसका सीधा सा आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, स्वप्रत्यय, बुद्धि, रुचि, अभिप्रेरणा, इनके ऊपर विद्यालय उपलब्धि निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में परस्पर संवाद से क्या उभर कर आना चाहिए? विवाद, सूचना, विचार, तर्क वितर्क। तो दोस्तों जो कक्षा में संवाद होता है उससे कुछ नया सीखने को मिले, कुछ नया आइडिया आए, उसके मकसद से संवाद किया जाता है, ना कि विवाद हो, तर्क वितर्क हो। इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, विचार। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अधिगम को प्रभावित करने वाले पर्यावरणीय कारकों में से एक है। ऑप्शन है सामाजिक परिवेश, थकावट, मानसिक स्तर, या इनमें से कोई नहीं। तो जो अधिगम को प्रभावित करने के लिए पर्यावरणीय कारक पूछा गया है दोस्तों, तो इसमें पर्यावरणीय कारक जो है वो है सामाजिक परिवेश, ऑप्शन नंबर वन। तो option number one correct answer होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण है? ऑप्शन है हमारे पास सहनशीलता, आत्मविश्वास, संवेगात्मक परिपक्वता या फिर ये सभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये होगा ये सभी। जो एक स्वस्थ, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति होता है वो सहनशील होता है, उसमें आत्मविश्वास भी होता है और संवेगात्मक रूप से वो स्थिर होता है, परिपक्व होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम सामग्रियों से संबंधित एक गतिविधि सहायक सामग्री नहीं है? इसमें पूछा गया है नहीं है, कौन सी ऐसी जो गतिविधि है सामग्री है वो सहायक नहीं है। ऑप्शन है ओवरहेड प्रोजेक्टर, नाटक प्रदर्शन या फिर क्षेत्र पर भ्रमण। तो इसमें पूछा गया है कौन सी साम जो अधिगम सामग्रियों में से संबंधित एक गतिविधि जो है वो सहायक सामग्री नहीं है। तो ये नाटक प्रदर्शन, क्षेत्र भ्रमण ये सहायक सामग्री हैं। तो ऑप्शन जो नंबर वन जो है ओवरहेड प्रोजेक्टर ये सहायक सामग्री नहीं है। मानसिक स्वास्थ्य के संकेतक हैं। ऑप्शन है दूसरों की आलोचना करना, जिद्दी प्रवृत्ति, दिवास्वप्न या फिर सामयिक नियंत्रण। तो दोस्तों जो अच्छा स्वास्थ्य है उसका संकेतक यहाँ है संवेगों के ऊपर नियंत्रण करना। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट आंसर होने वाला है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर फोर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क का दोमुखी सिद्धांत के अनुसार विकास होता है। जो मस्तिष्क दोमुखी विकास हो, सिद्धांत होता है उसके अनुसार विकास कैसे होता है? ऑप्शन है दाईं से बाईं ओर, पैर से सिर की ओर, बाईं से दाईं ओर या फिर सिर से पैर की ओर। तो दोस्तों जो मस्तिष्क दोमुखी जो सिद्धांत है उसके अनुसार विकास जो होता है वो सिर से पैर की तरफ होता है। Option number four correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, प्रशिक्षण एवं अभ्यास संबंधित हैं।
संज्ञानात्मकवाद से, व्यवहारवाद से, निर्मितवाद से या उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो प्रशिक्षण एवं अभ्यास जो है वो व्यवहारवाद से संबंध रखते हैं दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अवस्था में बालक अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं या बनते हैं? ऑप्शन है वयस्क अवस्था में, बाल्यावस्था में, किशोर अवस्था में या पूर्व बाल्य अवस्था में। तो दोस्तों बालक जो है वो अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य जो है वो बनते हैं बाल्य अवस्था में। Option number two correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। निम्न में से कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की अवस्था नहीं है। ऑप्शन है पा प्राक रूढ़िगत, रूढ़िगत, संवेदी प्रेरक या पश्चात रूढ़िगत। तो दोस्तों इनमें प्राक रूढ़िगत, रूढ़िगत और पश्चात रूढ़िगत जो है कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की अवस्थाएं हैं। तो इसमें जो ऑप्शन है वो संवेदी प्रेरक करेक्ट ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, सहयोगशील अधिगम में अध्यापक की जिम्मेदारी होती है। ऑप्शन है पर्याप्त संसाधन सामग्री एकत्रीकरण की, समूह रचना निर्धारण की, बैठक की उपयुक्त सुविधा प्रदान करने की या फिर उपरोक्त सभी। तो जो सहयोगशील अधिगम है उसमें अध्यापक की जिम्मेदारी होती है कि वो बच्चों के लिए संसाधन भी जुटाए, समूह रचनाएं भी बनाए या और जो बैठने की व्यवस्था है और बाकी सुविधाएं बच्चों को उपलब्ध कराए। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है वो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, उपयुक्त सभी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कक्षा कक्ष संप्रेषण होना चाहिए शिक्षक केंद्रित, छात्र केंद्रित, सामान्य केंद्रित या पाठ्य पुस्तक केंद्रित। दोस्तों जो कक्षा कक्ष संप्रेषण है वो छात्र केंद्रित होना चाहिए, तो option number two correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है। ऑप्शन है विद्यालय पर, परिवार पर, समुदाय पर या फिर उपयुक्त सभी पर। तो जो बालक का मानसिक स्वास्थ्य है दोस्तों विद्यालय, परिवार, समुदाय सब किसी के ऊपर, वातावरण के ऊपर भी निर्भर करता है। तो यहाँ पे option number four correct answer होने वाला है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अध्यापक के व्यक्तित्व के विकास में बाधक तत्व है। ऑप्शन है सामाजिक परिवेश का ज्ञान, सांस्कृतिक अनुभव, कल्पना शक्ति का अभाव या उच्च मानसिक क्षमता। तो जो अध्यापक की पर्सनैलिटी है उसके विकास में बाधक है वो है दोस्तों कल्पना शक्ति का अभाव। ऑप्शन नंबर तीन जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किशोर अवस्था में मानसिक व बौद्धिक विकास होता है। ऑप्शन है बहुत शीघ्रता से एवं बहुत अधिक मात्रा में, दूसरा ऑप्शन है अधिक मात्रा में लेकिन धीरे धीरे, तीसरा ऑप्शन है बहुत कम मात्रा में लेकिन शीघ्रता से, अगला ऑप्शन है अधिक तेजी से एवं कम मात्रा में। तो दोस्तों जो किशोर अवस्था होती है उसमें मानसिक और बौद्धिक विकास जो होता है वो बहुत तेजी से यानी बहुत शीघ्रता से एवं बहुत अधिक मात्रा में होता है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, option number one correct answer होगा। The term cognition refers to, option है थिंकिंग, लर्निंग, डेवलपमेंट या फिर मैचुरेशन। आज की जो टेस्ट सीरीज है वो बाइलिंगुअल होने वाली है, जिससे हिंदी और इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं किसी भी प्रकार की दिक्कत का सामना ना करें। तो हिंदी में अगर इसको देखें तो जो अनुभूति शब्द है उससे क्या तात्पर्य है? ऑप्शन है विचारधारा से, सीखना, विकास या फिर परिपक्वता। तो जो अनुभूति शब्द होता है, कॉग्निशन है, उसका जो अर्थ होता है, तात्पर्य होता है, वो थिंकिंग से होता है, जो विचारधारा है उससे होता है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ करेक्ट आंसर होने वाला है, ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है child development depends upon, option है मैचुरेशन, इन्वायरमेंट, लर्निंग या फिर ऑल ऑफ these. Hindi में देख लेते हैं, जो बाल विकास है वो किसके ऊपर निर्भर करता है? परिपक्वता के ऊपर, वातावरण जो इन्वायरमेंट है उसके ऊपर, सीखना के ऊपर या फिर सभी के ऊपर। तो जो चाइल्ड डेवलपमेंट है दोस्तों वो सभी इनके ऊपर जो कारक दिए हैं इन सभी के ऊपर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है child sorry development starts from, option है post childhood stage, prenatal stage, the stage of infancy या फिर प्री चाइल्डहुड स्टेज। अर्थात जो विकास है वो शुरू कहाँ से होता है? विकास का मंच अर्थात जो हमारा पोस्ट नेटल स्टेज होता है, पोस्ट चाइल्डहुड स्टेज होता है वहाँ से, या फिर शैशव अवस्था से, या फिर प्रसव पूर्व अवस्था से, या फिर बचपन की जो अवस्था होती है वहाँ से। तो जो डेवलपमेंट है दोस्तों वो स्टार्ट हो जाता है हमारा इन्फेंसी से। बच्चा जब प्रेग्नेंट वुमन होती है, जब बच्चा गर्भ में होता है वहीं से स्टार्ट हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सही होगा वो होगा प्रसव पूर्व अवस्था। Option number two correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है Teachers behaviour ought to be, option है इंस्ट्रक्टिव, एडमिनिस्ट्रेटिव, आइडियलिस्टिक या फिर डायरेक्टिव। जो शिक्षक का व्यवहार है वो कैसा होना चाहिए, इसमें है संकेतात्मक ना शिक्षाप्रद, प्रशासनिक, आदर्शवादी और आदेशात्मक जो होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होने वाला है वो है आदर्शवादी। जो शिक्षक का व्यवहार है वो बच्चों के लिए आइडल होना चाहिए। तो option number three correct answer होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the most intense and crucial socialization takes place. Option है during adolescence, during early childhood, during adulthood या फिर throughout the life of a person. अर्थात जो सबसे ज़्यादा और महत्वपूर्ण समाजीकरण होता है बच्चों में, या बच्चों में नहीं कहें तो जो पर्सन होता है उसके अंदर समाजीकरण होता है वो कौन सी स्टेज में होता है। ऑप्शन आपके सामने हैं किशोर अवस्था के दौरान, बचपन के दौरान, वयस्कता के दौरान या फिर व्यक्ति के जीवन भर चलता रहता है। तो सबसे जो महत्वपूर्ण सोशलाइजेशन है वो ड्यूरिंग the childhood होता है। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा, किशोर अवस्था के दौरान। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला the process of learning motivation is, option है differentiates new learning from old learning, sharpens the memory of a learners, makes learner think unidirectional, creates interest for learning among new learners. अर्थात सीखने की प्रक्रिया में जो प्रेरणा है, मोटिवेशन, वो है। ऑप्शन है शिक्षार्थियों की स्मृति को तेज करता है, पुरानी सीख से नई सीख को जन्म देता है, शिक्षार्थी जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको अप्रत्यक्ष रूप से सोचने के लिए वो नए अवसर देता है, नए सीखने वालों के बीच सीखने के लिए रुचि पैदा करता है। तो दोस्तों जो मोटिवेशन होता है वो जो नए सीखने वाले बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं या कोई भी व्यक्ति होता है, उनके बीच रुचि पैदा करता है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है self regulation of learners refers to. Option है their ability to monitor their own learning, creating regulations for student learning, rules and regulations made by the students body, और या फिर सेल्फ डिसिप्लिन एंड कंट्रोल। इसका अर्थ है शिक्षार्थियों के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके आत्म संचालन सेल्फ कंट्रोल से क्या मतलब है? ऑप्शन है अपने स्वयं के सीखने की निगरानी करने की उनकी क्षमता, छात्र व्यवहार के लिए नियम बनाना, या फिर छात्र व्यवहार द्वारा जो नियम और कानून बनाए जाते हैं उनकी पालना करना, या फिर आत्म अनुशासन और नियंत्रण। तो जो सेल्फ कंट्रोल होता है दोस्तों उसके अंतर्गत आता है आत्म अनुशासन और नियंत्रण। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ करेक्ट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है arousal theory is a theory of. Option है पर्सनैलिटी, मोटिवेशन, एप्टीट्यूड या फिर लर्निंग की। जो आवेश सिद्धांत किसका सिद्धांत है? ऑप्शन है व्यक्तिगत रूप से, प्रेरणा का, योग्यता का या फिर सीखने का। तो जो आवेश सिद्धांत है वो है दोस्तों प्रेरणा का, मोटिवेशन का सिद्धांत है। तो option number two correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ देख बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है logical thinking begins in the child from events and object. तो इसका ऑप्शन हमारे पास कहाँ से स्टार्ट होती है लॉजिकल थिंकिंग? ऑप्शन है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज से, प्री ऑपरेशनल स्टेज से, सेंसरी मोटर स्टेज से, या फिर फॉर्म फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज से। ये क्वेश्चन जो है पियाजे की थ्योरी से लिया गया है। इसका हिंदी में भी एक बार आज से दिखा देता हूँ मैं। जो घटनाओं और वस्तुओं के लिए जो लॉजिकल वो होती है, तार्किक सोच की शुरुआत कहाँ से होती है? वही है ऑप्शन कंक्रीट परिचालन चरण, जो प्री कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज होती है, या प्री ऑपरेशनल स्टेज, या सेंसरी मोटर, या फिर औपचारिक जो ऑपरेशनल स्टेज होती है उससे। तो जो तार्किक सोच है बच्चों में वो स्टार्ट हो जाती है concrete operational stage. Option number जो वन है वो करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन आज का, in a classroom individual differences can be. Option है interest, learning, character, all of these. Hindi में भी तात्पर्य देख लेते हैं। कक्षा में जो व्यक्तिगत अंतर है वो किसके हिसाब पे हो सकता है? ब्याज, सीखना, चरित्र या ये सभी। हिंदी में थोड़ा आज दोस्तों थोड़ा लिखने में थोड़ा गड़बड़ है, तो आप सभी से उम्मीद करता हूँ। इंटरेस्ट का यहाँ पे जो है ये गलत लिखा गया है, रुचि होगा आपको सिंपल रुचि, ये सीखना या कैरेक्टर, या ये है सभी, उपरोक्त सभी। तो जो व्यक्तिगत अंतर हैं दोस्तों वो किसी के भी आधार पर हो सकते हैं, रुचि के आधार पर, सीखने के आधार पर या कैरेक्टर के आधार पर भी। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है।
किस अवस्था में बालक में परामर्श शिक्षण अत्यंत सक्रिय होता है? In which stage or condition the learning teaching is very active in the child? Options are childhood, adolescence, post childhood या प्री चाइल्डहुड। तो दोस्तों जो परामर्श शिक्षण है वो बच्चे के अंदर सबसे ज़्यादा जो एक्टिव होता है वो जो एडोलेसेंस एज होती है यानी किशोर अवस्था जो होती है उसके अंदर होता है। तो ऑप्शन नंबर जो टू है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन is, अभिकर्मित अधिगम मॉडल के जनक कौन हैं? जो अभिकर्मित अधिगम होता है, who is the parent of protected learning model? Options हैं आसुबेल, प्याजे, हल और स्किनर। तो जो अभिकर्मित अनुदे अधिगम मॉडल है उसको बताने वाले उसके जो जनक कहे जाते हैं वो कहा जाता है स्किनर को। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है वो यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is, स्व प्रत्यय विकसित होता है यानी जो सेल्फ is developed, self का कॉन्सेप्ट है वो कैसे डेवलप्ड होता है? ऑप्शन है स्वधारणा से यानी with the perception of self, with the perception of people, with the perception of people and self, या फिर बाय इंटेलिजेंस। जो सेल्फ का कॉन्सेप्ट है वो दोस्तों डेवलप होता है with the perception of people and self. तो option number third is correct answer. Option number third, स्वधारणा तथा लोगों की धारणा से जो स्व प्रत्यय है वो विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ब्रूनर के सिद्धांत में नहीं है? Which of the following is not in the principle of Bruner? Option है acquire new knowledge and information, conversion of knowledge, examination of knowledge और investigation of inadequacy of knowledge. तो पूछा गया है कि ब्रूनर के सिद्धांत में कौन सा शामिल नहीं है। ऑप्शन है नवीन ज्ञान तथा सूचना का ग्रहण करना, अर्जित ज्ञान का रूपांतरण करना, या फिर ज्ञान की पर्याप्तता की जांच करना, या फिर ज्ञान की अपर्याप्तता की जांच करना। तो यहाँ पूछा गया है शामिल नहीं है।
तो जो ज्ञान की अपर्याप्तता की जांच है, यानी कि investigation of inadequacy of knowledge, तो ब्रूनर के सिद्धांत में ये ऐसा कोई भी प्रिंसिपल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शिक्षण सिद्धांत की एक विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी एक शिक्षण सिद्धांत की विशेषता नहीं है? Which of the following is not a feature of teaching theory? Option है learning curiosity, knowledge structure, lack of work या फिर कंफर्मेशन, यानी सीखने की उत्सुकता, ज्ञान की संरचना, कर्मशीलता का अभाव या फिर पुष्टिकरण। तो जो शिक्षण सिद्धांत में है, शिक्षण सिद्धांत की विशेषताएं हैं, उनमें सीखने की उत्सुकता भी होती है, ज्ञान की जो नॉलेज है उसका स्ट्रक्चर भी शामिल होता है और जो लैक ऑफ वर्क है वो भी शामिल होता है। तो जो पूछा गया है कि विशेषता नहीं है, विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन नंबर जो हमारे पास है फोर, जो ज्ञान का पुष्टिकरण है, कंफर्मेशन है, तो वो यहाँ पे करेक्ट आंसर नहीं दोस्तों, इसमें थोड़ा वो कंफ्यूजन है, एक बार फिर से ऑप्शंस को रीचेक करते हैं। इसमें पूछा गया है कि शिक्षण सिद्धांत की एक विशेषता नहीं है, learning curiosity, knowledge structure, confirmation, lack of work. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर फोर ना होके थ्री होगा, लैक ऑफ वर्क। शिक्षण सिद्धांत की विशेषता नहीं है, कर्मशीलता का अभाव है, कन्फर्मेशन होगा, नॉलेज स्ट्रक्चर भी होगा और लर्निंग क्यूरियोसिटी भी होगा। तो फाइव जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number three, lack of work. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन is, तनाव को कम करने तथा अंतर्द्वंद्व को सुलझाने के प्रत्यक्ष तरीकों में शामिल नहीं है, यानी not involve in direct ways to reduce stress and resolving. Options are destroy or remove the obstacles, find the another way, next is replacement of other goals and indecision. पूछा गया है कि जो तनाव है उसको कम करना और जो अंतर्द्वंद होता है उसको सुलझाने का प्रत्यक्ष तरीका है उसके अंदर क्या शामिल नहीं है। ऑप्शन है रुकावट को नष्ट या दूर करना, या फिर कोई दूसरा नि, रास्ता निकाल लेना, या फिर दूसरे लक्ष्यों का प्रतिस्थापन कर देना, या फिर अनिर्णय।
जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा वो होगा N, indecision. Indecision correct answer होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number seven is to whom credit goes of popularization of the sensitive intelligence, यानी संवेगात्मक बुद्धि को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसको दिया जाता है? ऑप्शन है Daniel Goleman, John D Mayer, Peter या फिर सेलावे। तो जो संवेगात्मक बुद्धि होती है उसको लोकप्रिय बनाने का श्रेय है वो दिया जाता है डेनियल गोलमैन को। Option number one is correct answer, Daniel Goleman. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किशोर अवस्था बड़े संघर्ष, तूफान, तनाव या झंझावात की अवस्था है, यह किसका कथन है? यानी adolescence is a state of storm, stress और storm, whose statement is it? Option है जर्सिल, किलपैट्रिक, स्टैनले या फिर हेडो कमेटी की रिपोर्ट है। तो जो किशोर अवस्था को बड़े ही संघर्ष, तूफान, तनाव, झंझावात की अवस्था बताया गया है, यह बताया गया है दोस्तों स्टैनले के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, स्टैनले। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किशोर अवस्था की आकस्मिक विकास का सिद्धांत कब और किसने दिया? Who and when did the principle of accidental development of adolescence give? Option है नाइनटीन फोर में हालिंगवर्थ ने, नाइनटीन टू में हॉल ने, नाइनटीन फोर में स्टैनले हॉल ने या फिर नाइनटी फोर में नाइनटीन फोर में थॉर्नडिक ने। तो जो किशोर अवस्था का आकस्मिक विकास का सिद्धांत है वो दिया था नाइनटीन फोर में स्टैनले हॉल ने। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। Next question is, wisdom lies with the these four words: knowledge, inventions, instructions, criticism. The statement belongs to which psychologist? यानी बुद्धि इन चार शब्दों से निहित है, ज्ञान, आविष्कार, निर्देश, आलोचना। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? Options are Spearman, Thorndike, Ryburn and Alfred Binet. तो जो यह कथन है ये दिया था अल्फ्रेड बिने ने। Option number four is correct answer.
Interest includes, option है वॉलेंट्री इन्वॉल्वमेंट, सेकंड ऑप्शन है self generated activity, third option है develops at identity formation stage and last है ऑल ऑफ the above. अर्थात हिंदी में भी देख लेते हैं, हमारे काफ़ी जो साथी हैं वो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं तो हिंदी में भी अनिवार्य है। हिंदी में है रुचियों में शामिल है, ऑप्शन है स्वैच्छिक तथा अनैच्छिक, दूसरा ऑप्शन है स्वयं उत्पन्न गतिविधियां, तीसरा है पहचान गठन स्तर पर विकसित करता है जो वॉलेंट्री स्टेज होती है उस पर, या फिर उपरोक्त सभी। तो जो रुचियां होती हैं इनमें सभी गतिविधियां जो स्वैच्छिक, अनैच्छिक, स्वयं उत्पन्न की गई, ये सभी शामिल होती हैं। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है in a classroom individual difference can be, option है इंटरेस्ट, लर्निंग, कैरेक्टर या फिर ऑल ऑफ these. Hindi में एक बार देख लेते हैं, कक्षा में जो व्यक्तिगत अंतर होते हैं वो किसके हिसाब पे होते हैं। जो अभी इंटरेस्ट के आधार पर जो हमने रुचि देखा, ये नेक्स्ट में गलती है, मैं यहीं एक्सप्लेन कर देता हूँ हिंदी में। जो हमारी रुचि के अकॉर्डिंग या फिर हम जैसे जिस प्रकार से सीखते हैं उसके अकॉर्डिंग, या फिर हमारे कैरेक्टर के अकॉर्डिंग, या फिर ऑल ऑफ these above, मतलब इन सभी के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों जो व्यक्तिगत अंतर है, इंडिविजुअल डिफरेंस है, इन सभी में किसी के आधार पे भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है logical thinking begins in child for events and objects. Option है concrete operational stage, pre operational stage, sensory motor stage या फिर फॉर्मल operational stage. Hindi में देख लेते हैं, घटना और वस्तु के लिए बच्चे में तार्किक सोच कब शुरू होती है? ऑप्शन है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज पर, प्री ऑपरेशनल स्टेज पर, या फिर सेंसरी मोटर स्टेज पर, या फिर फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज पर। तो ऑप्शन नंबर जो इसका करेक्ट होगा कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज पर जो बच्चा है उसमें घटना और वस्तुओं के लिए तार्किक सोच विकसित हो जाती है, शुरू होनी स्टार्ट हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आगे देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है the doing aspect of behaviour falls in the. Option है psychological domain of learning, cognitive cognitive domain of learning, affective domain of learning या फिर cognitive domain of learning. Hindi में एक बार देख लेते हैं, व्यवहार का जो कर पहलू में आता है, जो डूइंग एस्पेक्ट है वो किस में आता है? ऑप्शन है सीखने का साइकोलॉजिकल जो डोमेन है उसमें, या फिर को संज्ञानात्मक जो कॉग्निटिव है उसमें, या फिर इफेक्टिव डोमेन है उसमें, या फिर कॉग्निटिव जो संबंध डोमेन है उसमें। तो जो कर पहलू होता है व्यवहार का, बिहेवियर का, वो सी कोनेटिव डोमेन में आता है। ऑप्शन नंबर जो फोर है कोनेटिव डोमेन उसमें आता है। Option number four correct answer होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, students observe fashion shows and try to imitate models, this kind of imitation may be called. Option है primary stimulation, secondary stimulation, simulation, social learning या फिर जनरलाइजेशन। इनमें देख लेते हैं, छात्र फैशन शो का निरीक्षण करते हैं और मॉडल की नकल करने की कोशिश करते हैं। इस तरह की नकल जो होती है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन है अनुकरणीय नकल, वास्तविक अनुकरण, सॉरी अनुकरणीय अनुकरण, वास्तविक अनुकरण या सामाजिक शिक्षा या फिर सामान्यीकरण। तो जहाँ यहाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर करेक्ट होने वाला है वो होगा <coughs> सॉरी दोस्तों, यहाँ जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो जो इमिटेट करते हैं फैशन शो वगैरह को, वो होगा सोशल टेशन, सामाजिक शिक्षा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है Extinction of a response is more difficult following. Option है partial reinforcement, continuous reinforcement, social learning या फिर पनिशमेंट। जो एक्सटिंक्शन होता है या फिर इसको हिंदी में बोलते हैं जो दूर हटाना, किसी भी चीज़ से अलग कर देना होता है, उसमें किस चीज़ का मतलब क्या प्रभाव होता है, किस चीज़ के अंदर इंक्लूड करते हैं। जो किसी अनुक्रिया का विलोपन होता है यानी हम हटा देते हैं, तो ये ज़्यादा ही शुद्ध हिंदी है दोस्तों। जो आंशिक शुद्धि रेनफोर्समेंट होता है यानी पार्शियल, कंटिन्यूअस, सामाजिक अधिगम या फिर जो पनिशमेंट होती है सज़ा, तो ये किसके अंदर आता है ये पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर जो वन है पार्शियल रेनफोर्समेंट, सॉरी दोस्तों, पार्शियल रेनफोर्समेंट जो है इसके अंदर विलोपन आता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। थिंकिंग is essentially, option है a cognitive activity, a psychomotor process, a psychological phenomena और an effective behaviour, affective behaviour. जो थिंकिंग है उसके बारे में पूछा गया है। आगे है थिंकिंग अनिवार्य रूप से है, ऑप्शन है एक संज्ञानात्मक गतिविधि, एक साइकोमोटर प्रक्रिया, एक साइकोलॉजिक घटना, एक स्नेहपूर्ण व्यवहार। तो जो थिंकिंग है वो एक संज्ञानात्मक गतिविधि है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Social learning begins with, option है alienation, crowd, contact, audio visual aids. Hindi में देख लेते हैं सामाजिक सीखने की शुरुआत कहाँ से होती है। ये आलाप, भीड़, संपर्क करे, ऑडियो विजुअल एड्स। हिंदी और इंग्लिश दोनों ऑप्शन देख के आप समझ सकते हैं दोस्तों कि आपसे प्रश्न में क्या पूछना चाह रहे हैं। तो जो सामाजिक सीखने की शुरुआत होती है वो होती है कॉन्टेक्ट से। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है in the process of learning transfer of learning can be take place. Option है जीरो, जीरो लर्निंग होती है, positive learning, negative, all of these. Option देखते हैं हिंदी में एक बार। सीखने की प्रक्रिया में सीखने का हस्ता हस्तांतरण जो होता है, हस्ताक्षरण है, ये ट्रांसफर है, हो सकता है जीरो, पॉजिटिव, नेगेटिव या फिर ये सभी। तो जो ट्रांसफ़र है वो जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है या नेगेटिव भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों आज के लिए।
Special schools is needed for children who are, option है deaf and dumb, totally visionless, option number three है both A and B, four number option number fourth है नन ऑफ these. इसमें पूछा गया जो स्पेशल स्कूल होते हैं बच्चों के लिए विशेष स्कूल की आवश्यकता है कौन से बच्चों के लिए। ऑप्शन है बहरा और गूंगा जो बच्चा है, पूरी तरह से दृष्टिहीन बच्चा है, या फिर ये जो बहरा गूंगा और दृष्टिहीन इन सब के लिए, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जो स्पेशल स्कूल है वो बहरा गूंगा के लिए, पूरी तरह दृष्टिहीन के लिए, इन जो ऑप्शन नंबर ती, तीन है इन सभी के लिए आवश्यक है। आज की जो सीरीज़ थी इसमें दोस्तों इतने ही क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। क्वेश्चन अच्छे लगे हों दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगली वीडियो तक दोस्तों खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।